शादी तो शांदार होनी चाहिए, शादी के 3-4 फंक्शन तो होने ही चाहिए, शादी के हर फंक्शन के लिए डिजाइनर कपड़े तो चाहिए ही चाहिए, जब भी किसी परिवार में शादी का माहोर होता है, तो इस तरह की बाते होती ही होती हैं, और यह सब कहां से आया, य नहां दिखाया जाता है कि शादी जो है वो बहुत बड़ा फंक्शन होता है और उसके लिए जो है डिजाइनर लहंगे चाहिए इतने लोगों को बुलाना है इतने डिशेज बनवानी है ये सारी चीजे बॉलिवूड से आई हैं लेकिन बॉलिवूड की ही एक अभिनेत्री जिन्होंने इतने सिंपल तरीके से शादी की कि लोग अचम भित रह गए लोगों को यकीन ही नहीं हो रहा था कि भाई इतनी बड़ी अभिनेत्री इतने बड़े बाप की बेटी और शादी देखो कंजूसी के साथ कर रहे हैं कई लोगों ने कहा भी कि भाई पैसे बचा ल शेत्रजिन सिना की बेटी हैं सुराक्षी सिना खुद भी एक्टर्स हैं चाहती तो बहुत बड़ी शादी कर सकती थी तीन-चार दिन का फंक्शन रखफा सकती थी लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया उन्होंने दोपहर में रजिस्टर्ड मेरिज की और शाम को ए बहुत ज़ादा दवाब था इस बात के लिए कि शादी तो बहुत बड़ी होनी चाहिए ग्रेंट शादी होनी चाहिए मेरे कई दोस्त मुझसे नाराज हो गए उन्होंने कहा कि भाई इस तरह की सिंपल शादी कौन करता है कई मेरे डिजाइनर जो है वो मुझसे खफा हो कि शादी में तुम्हें 5-6 बार तो कपड़े बदलने पड़ेंगी जिसके लिए मैंने इंकार कर दिया मैंने अपनी शादी में सिर्फ दो बार कपड़ें बदले सुनाक्षी ने कहा कि दरसल जब मेरे भाई की कुछ की शादी हुई थी तो उस दौरान में हैरान रह गई थी 5-6 दिन के फंक्शन थे बहुत अलग-अलग फंक्शन थे और हर फंक्शन में तकरीवन 5-6 हजार लोग पहुँचे थे अटेंड करने और उन सब चीजों को देखने के बाद मैंने मन बना लिया था कि मैं जब भी शादी करूँगी तो बहुत ही सिंपल तरीके से करूँगी उस शादी में मेरे कुछ खास लोग ही इंवाइट होंगे उसके अलावा मैं किसी और को इंवाइट नहीं करूँगी ये बात मैंने अपनी मां को भी कह दिया था, क्लियर कर दिया था, कि मेरी शादी सिंपल तरीके से होगी, भाया की शादी की तरह नहीं होगी. और सोनाक्षी ने यही किया सोनाक्षी ने अपनी शादी में जब वो रजिस्टर्ट मैरिज कर रही थी तब उनके खास लोग ही उनके साथ थे शाम को रिसेप्शन में बॉलिवूर को बुलाया था उन्होंने सोनाक्षी ने कहा कि मैं अपने खास पल्व को अपने खास लोगों के साथ enjoy करना चाहती थी ना कि भीड के साथ मुझे भीड नहीं पसंद मैं उन लोगों को जिनको नहीं जानती मैंने invite नहीं किया था मैंने सिर्फ उन्हीं लोगों को invite किया जो की मेरे को खुश देख के खुश हो रहे थे मेरे दोस्त उसमें शामिल थे हाला कि कई लोग इस शादी में है छूट भी गए नाराज भी हुए अभी तक बाद भी नहीं कर रहे लेकिन फिर भी मेरे लिए मेरी शादी वाला दिन बहुत महत पूंट था और मैं इसे खास रखना चाहती थी